Hello friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं RFID tag के बारे में। RFID एक ऐसी तकनीक है जो विभिन्न टैग की की गई वस्तुओं को स्वचालित रूप से पहचानने के लिए रेडियो तरंगों का उपयोग करती है। यह एक वायरलेस ट्रैकिंग विधि है जो वस्तुओं को ट्रैक करने के लिए टैग और रीडर का उपयोग करती है। कार्य प्रणाली। इस प्रणाली के अंतर्गत ट्रांसपोंडर, रिसीवर और ट्रांसमीटर तीन घटक होते हैं। RFID reader लगातार RFID प्रणाली में एक विशिष्ट आवृत्ति की रेडियो तरंगें भेजता है। यह वस्तु के RFID tag जुड़ा हुआ है और वह रेडियो तरंगों की सीमा के भीतर है। यह RFID reader को प्रतिक्रिया प्रदान करता है जिससे वस्तु की पहचान की जाती है। RFID के प्रकार। व्यावसायिक रूप से उपलब्ध तीन प्रकार के RFID tag हैं। निष्क्रिय टैग के लिए कोई बिजली आपूर्ति नहीं है। वे रीडर की आने वाली रेडियो तरंगों से पावर लेते हैं। अर्ध निष्क्रिय टैग। अर्ध निष्क्रिय टैग में एक शक्ति स्रोत के साथ एक आंतरिक सर्किट होता है। सक्रिय टैग। सक्रिय टैग का आंतरिक सर्किट एक शक्ति स्रोत द्वारा संचालित होता है। RFID के प्रौद्योगिकी और बारकोड के बीच की तुलना। RFID रेडियो तरंगों का उपयोग RFID chips chips से डाटा संप्रेषित करने के लिए करता है। डेटा प्राप्त करने के लिए लाइन ऑफ विजन का आवश्यकता नहीं होती है। बारकोड सरल और नकल करने में आसान होते हैं, जबकि RFID अधिक डिजिटल और इसकी सटीक कॉपी बनाना कठिन होता है। बारकोड की तुलना में RFID tag महंगे होते हैं। RFID tag वाहनों पर कहाँ लगाते हैं? रेडियो तरंगों का उपयोग करने उपयोग करके रीडर के साथ संवाद करने के लिए एक अतिरिक्त सर्किट और एंटीना का उपयोग करते हैं। टैग द्वारा रेडियो तरंगों के रूप में वापस भेजे गए संदेश को डेटा में अनुवादित किया जाता है। इसका होस्ट कंप्यूटर सिस्टम द्वारा विश्लेषण किया जाता है। RFID को वस्तुओं की पहचान करने के लिए सीधी दृष्टि का आवश्यकता नहीं होती है। RFID tag वाहनों पर कहाँ वाहनों पर कहाँ पर लगाते हैं? ऑटोमेटेड टोलिंग में, ऑटोमेटिक व्हीकल AVI में, जेन्युइन चेक करने के लिए RFID try tag के तौर पर, ऑटोमेटिक पार्किंग और एसेस सिस्टम के लिए, लॉजिस्टिक्स के लिए में RFID का उपयोग विभिन्न अनुप्रयोगों में किया जा सकता है। उपयोग प्रबंध।
मॉल की ट्रैकिंग, व्यक्तियों और जानवरों की ट्रैकिंग, टोल संग्रह और संपर्क रहित भुगतान, मशीन पठनीय यात्रा दस्तावेज़, स्मार्ट डस्ट बड़े पैमाने पर वितरित सेंसर नेटवर्क के लिए खोए हुए हवाई अड्डे के सामान का पता लगाना, खेल आयोजनों को का समय, ट्रैकिंग और बिल्डिंग प्रक्रियाएँ, खराब होने वाले सामान की भौतिक स्थिति की निगरानी। RFID ट्रांसपोंडर का लाभ क्या है? आकार छोटा है, आकार में विविधता है, प्रदूषण रोधी क्षमता और स्थायित्व, पुनः संशोधित कर सकते हैं, गैर धातु या गैर पारदर्शी सामग्री में प्रवेश कर सकता है, डेटा में एक बड़ी मेमोरी क्षमता होती है, सुरक्षा RFID इलेक्ट्रॉनिक सूचनाओं को वाहन वहन करता है। RFID tag के नुकसान। RFID tag आदर्श नहीं है, कुछ समस्याओं में विभिन्न सुरक्षा और तकनीक मुद्दे शामिल हैं। कोई भी व्यक्ति की संवेदनशील जानकारी एकत्र कर सकता है। RFID तकनीक। RFID की तकनीक कोई ज़्यादा नहीं, कोई ज़्यादा तकनीक नहीं है। अपने अधिक अनुप्रयोगों के कारण ही यह सभी के ध्यान में आया है। कंप्यूटर नेटवर्किंग तकनीक जिसका आविष्कार 60 या 70 के दशक में हुआ था, उनका व्यापक रूप में अंगीकरण इंटरनेट के आगमन के साथ ही हुआ। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करें और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.